So hey guys, what's up, welcome back to a new vlog. तो गाइज अभी मैं हूँ अपने गांव में, तो मैंने सोचा कि आप लोग को dairy farming से रिलेटेड कुछ नॉलेज शेयर करूँ। मतलब बेसिकली अगर आपके पास दो से तीन गाय है तो उनको कैसे मेंटेन किया जाता है, मतलब खाना पीना सारा चीज़ कैसे किया जाता है। तो गाइज आज का ब्लॉग में आपको यही देखने को मिलेगा। तो चलिए गाइज फटाफट आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। I hope आप लोग को काफ़ी अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ में चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो चलिए गाइज आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। तो गाइज फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं उस लोकेशन पे जो कि एक तरह से बासा बोला जाता है, तो जहाँ पे गाय सबको रखा जाता है। तो इस साइड आप देख सकते हो हमारे पास एक गाय यहाँ पे है और इस साइड एक गाय है और हमारे पास एक गाय यहाँ पे है। मतलब हमारे पास अभी टोटल तीन गाय है। तीन गाय का पूरा मैनेजमेंट यहाँ पे चलता है। अभी दो दो गाय जो एक ये और एक पीछे में जो है वो, ये दो गाय अभी दूध दे रही है, वो अभी नहीं दे रही है। तो गाइज अभी हम लोग आ गए हैं बासा पे। तो बेसिकली हम लोग का सबसे पहला काम जो यहाँ आने के बाद रहता है वो है गोबर को एक जगह साइड करना। मतलब जितना भी गोबर गाय करती है उसको एक साइड में हम लोग डालते हैं। फिर वो जब लार्ज क्वांटिटी में हो जाता है फिर उसको हम लोग डिकम्पोज करते हैं, मतलब खेत वगैरह में डाल देते हैं। तो ऐसे फर्टिलाइज़र वो वर्क करता है। तो इसलिए फटाफट सारा उठा के इसको पूरा साफ करना पड़ेगा। फिर गाय का खाना आपको बताएंगे क्या क्या हम लोग खाने देते हैं गाय को। गाइस आप देख सकते हो कि लाद में हम लोग प्रॉपर पानी फिल कर दिया। मतलब पर गाय हम लोग तीन बकेट वाटर देते हैं। तो इस लाद में जो दो गाय रहती है और पीछे वाले में एक गाय रहती है, तो मतलब यहाँ पे छः बकेट वाटर हम लोग दिया। और हमारे पास गाइस आप देख सकते हो ये है गेहूं और मकई का मिक्स आटा टाइप का। मतलब आटा तो पूरा पतला होता है, ये हम लोग थोड़ा उससे मोटा ही रखते हैं ताकि गाय जो है इजीली खा सके। तो इसको हम लोग वाटर में मिक्स कर देते हैं। और गाइस ये जो प्रोसेस है ये हम लोग लगभग आधा घंटा पहले करते हैं ताकि ये अच्छे से वाटर में डिज़ोल्व हो जाए। हमारे पास है कपिला। तो गाइस मैं बता दूं कि ये जो है ये है फैट और प्रोटीन में काफ़ी फ़ायदेमंद करता है ये गायों के लिए। तो ये जो आपको बता दूं मैं पर पैकेट बारह सौ से तेरह सौ रुपया पड़ता है। मतलब थोड़ा कॉस्टली है पर ये गायों के लिए सही है। ये खिलाने के बाद ना दूध का जो प्रोडक्शन है वो थोड़ा इंक्रीज हो जाता है गाय का, तो इससे भी हम लोग डाल देते हैं। नेक्स्ट स्टेप है वो है वो भूसा डालने का। मतलब हमारे पास जो है वो है गेहूं का भूसा, तो वो भूसा को हम लोग यूज करते हैं। साथ में हमारे पास हरा घास भी है तो वो भी हम लोग यूज करते हैं। मतलब अभी घास इजीली अवेलेबल है तो घास भी हम लोग डाल रहे हैं। अगर घास नहीं रहता है तो फिर भूसा से ही काम चलाना पड़ता है। तो सबसे पहले भूसा डालते हैं, फिर उसमें हरा घास भी डालेंगे हम लोग।
तो गाइज अभी आपको मैं दिखाने वाला हूँ चाप कटर, जो कि देख सकते हो कितना मस्त जुगाड़ बना हुआ है हम लोग का चाप कटर। अगर गाइज मैं आपको क्लियरली दिखाऊं तो देख सकते हो आप कितना मस्त का जुगाड़ किया हुआ है ये चाप कटर का घास काटने के लिए। तो आप देख सकते हो कि घास तो कट के रेडी हो चुका है। ये है मशीन और ये मशीन में हम लोग सेट किए हुए थे ये ब्लेड, तो इससे हम लोग काटते हैं। और इस साइड देख सकते हो आप वहाँ पे घास डालते हैं, फिर ये मशीन स्टार्ट करते हैं, फिर इससे कटता है। तो बेसिकली हमारे पास अब घास रेडी है कट के, तो इसे हम लोग डालने वाले हैं लाद में। तो गाइज अब हम लोग डाल रहे हैं इसमें हरा घास। तो बेसिकली अभी हम लोग के पास जो है वो मकई का ही, मेज़ का ही है। और इस क्षेत्र में अगर बाढ़ प्रभावित हो जाता है तब तो हरा घास तो आपको मिलेगा नहीं, भूसा पे ही आपको गाय को फीड करना रहता है। पर इस बार ये है कि पूरा फ्लड जो है इस बार इस इस एरिया में आ ही नहीं रहा है, तो इसलिए ये मकई हम लोग को मिल रहा है गाय को खिलाने के लिए। तो मतलब हम लोग लगभग चार से पाँच एकड़ प्लॉट में तो हम लोग लगभग मकई ही लगा देते हैं ताकि गाय को खाने में कोई दिक्कत ही ना हो। तो हरा घास तो चाहिए ही, वो तो आप भी जान रहे हैं। तो ये है मकई का, इसे हम लोग डाल देते हैं। तो गाइज अब हमारा लास्ट काम एक ही बचा हुआ वो है इसको अच्छी तरह से मिक्स करना। तो गाइज हम इसको प्रॉपर तरीके से मिक्स करना पड़ेगा, बिना मिक्स किए हुए जो है ना गाय बहुत दिक्कत करेगी खाने में। एक्चुअली वो लोग जो है ना जहाँ पे अच्छा चीज़ मिलेगा खाने वाला अंदर में ना वो सब निकाल के खाएगा और बाकी सारा चीज़ गिरा देता है वो लोग। इसलिए इसको प्रॉपर मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। तो गाइस जैसा आप देख सकते हो ये प्रॉपर तरीके से मिक्स हो चुका है और हम लोग जो भी डाले थे कपीला और आटा वो भी अच्छी तरह से डिजोल्व हो चुका है। मतलब आधा घंटा तो लगभग हो ही गया, तो डिजोल्व तो हो ही गया। का खाना हो गया रेडी और खाने के लिए देख रहे हैं आप ये लोग कैसे हल्ला कर रहा है। तो ये लोग को अब लाद में डालते हैं। अरे ये भाई साहब को देखिए, ये तो खाने के लिए और हल्ला कर रहा है और सबसे ज़्यादा बदमाश यही है। रुक जा, अबे रुक जा, खाने के लिए इतना हल्ला क्यों कर रहा है? खाना ही ना, कोई और थोड़ी खा रहा है। चले जाओ ना।
तो इस साइड ये जो है सारा देख रहे हो आप, ये सारा फूडर क्रॉप्स है। मैं आपको बताया कि काफ़ी लार्ज स्केल में गाय के लिए चारा लगता था। आप देख सकते हो इस साइड पूरा एकदम ये मकई का ही लगा हुआ है। और हमारे पास यहाँ पे अमरूद का भी पेड़ है और यहाँ पे छोटा भाई अमरूद तोड़ रहा है। तो एक पका हुआ अमरूद खिलाओ ना, अरे ज़्यादा कच्चा नहीं, ठीक ना, पका हुआ गिराओ। ओ भाई साहब देख के तो लग रहा है मस्त।
तो गाइस फाइनली आपको मैंने दिखा दिया कि आपको dairy farm में क्या क्या करना पड़ता है। बेसिकली आपको गाय को कैसे चारा देना पड़ता है, उनका कैसे मेंटेनेंस करना पड़ता है, तो आपको सारा चीज़ आपको वीडियो में दिखाया है। और गाइस मेरा भी एक सपना है कि मैं भी एक लार्ज स्केल पे dairy farm स्टार्ट करूँ। देखते हैं ऊपर वाले की कृपा से कब मेरा ये प्लान सक्सेस होता है। तो चलिए गाइस, I hope आप लोग को वीडियो काफ़ी अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना यार, काफ़ी अच्छा लगता है लाइक मिलने से, जानते हो ऐसा ऐसा वीडियो और बनाने का मन करता है। और मेरे साथ गाइस बच्चा पार्टी लोग भी है, ये लोग भी काफ़ी हेल्प किया मतलब। और ये लोग का तो ठीक है, बेसिकली डेली का काम है तो ये लोग आ भी जाता है डेली, और ये लोग का भी ठीक है, एक तरह से एक्सरसाइज भी हो जाता है, सबसे बड़ा चीज़ तो ये है। चलिए गाइस, I hope आप लोग को वीडियो काफ़ी अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, बाय बाय कर दो बच्चा पार्टी, बाय बाय।